Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम एक होम्योपैथिक ड्रग पिक्चर डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है Aconitum Napellus. इसका कॉमन नेम मॉन्कसहुड है और ये बिलोंग करता है फैमिली रैननक्युलासी को। इसको इन्वेंट किया है हमारे मास्टर डॉक्टर हैनेमन ने। ये प्लांट दिखने में तो बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन ये एक पॉइजनस प्लांट है और इसका पॉइजन बहुत वॉयलेंटली एक्ट करता है। अगर पॉइजनिंग के बाद पेशेंट की रिकवरी हो गई तो वो दो से तीन दिन में होके पेशेंट अच्छे से घर जा सकता है। अगर वो पॉइज़न एक्ट कर गया, ज़्यादा पॉइजनिंग हो गया तो सडनली उस पेशेंट का डेथ भी हो सकता है, उसी दिन हो सकता है या तो कम टाइम में हो सकता है। इसलिए पॉइज़न बहुत डेंजरस है। अब देखते हैं कि अकोनाइट का पेशेंट होता कैसा है। अकोनाइट के पेशेंट जो रहते हैं, जो बच्चे रहते हैं या तो अडल्ट रहते हैं, वो स्ट्रॉन्ग एंड रोबस्ट फिजिक के रहते हैं। वो रग टाइप चिल्ड्रन रहते हैं, यानी कि वो छोटे मोटे तूफ़ानों से बीमार नहीं पड़ते। ऐसे कि बारिश में भीग गए और बीमार पड़ जाएंगे, ऐसा उनमें नहीं होता। उनको लॉन्ग टर्म एक्सपोजर लगता है। ये प्लेथोरिक टाइप के इंडिविजुअल रहते हैं कि जिनका फेस रेड हो जाता है सडनली अगर वो धूप में जाते, क्योंकि इनमें बॉडीली फ्लूइड ज़्यादा रहता है। जैसे कि मैंने बता दिया कि इनको स्लाइटेस्ट एक्सपोजर कुछ नहीं करता, लेकिन अगर धूप वो ठंडी हवा चल रही है और वो डिफिशिएंट क्लोथिंग से बाहर खड़े है, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया और वो खड़े ही है, तीन घंटा, तीन से चार घंटे हो जाते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है, then aconite का पेशेंट सफ़र करने को स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही अकोनाइट के पेशेंट में सिम्टम आने लगते हैं तो वॉयलेंटली पेशेंट की हेल्थ बिगड़ जाती, यानी कि उसको इरिटेशन होने लगता है, एंग्जाइटी फील होती है, रेस्टलेसनेस होता है और उसको लगता है कि अभी आ, मैं मरने ही वाला हूँ, यानी कि I am, उसे लगता है कि ये बीमारी इतनी बड़ी है कि मैं मर जाऊँगा इस बीमारी में, ऐसा अकोनाइट का पेशेंट फील करता है। हमने अकोनाइट के पेशेंट के कॉन्स्टिट्यूशन में देखा कि वो स्ट्रॉन्ग टाइप का है, उसके साथ ही उसका ब्रेन भी बहुत एक्टिव टाइप का है। और अगर अकोनाइट के पेशेंट के सर्कुलेशन के बारे में बात करेंगे तो हार्ट भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, यानी कि विगरस सर्कुलेशन है। अकोनाइट के पेशेंट में जो वायलेंट सिम्टम आते हैं वो अकोनाइट के पेशेंट के सर्कुलेशन में टर्मोइल तैयार होते हैं, इसलिए अकोनाइट का पेशेंट सफ़र करता है। जैसे कि हम देख रहे पिक्चर में एक तूफ़ान आ रहा है और जैसे तूफ़ान से पहले सब ठीक रहता है, अच्छा रहता है, नॉर्मल रहता है, वैसे ही अकोनाइट पेशेंट रहता है बीमारी से पहले। जैसे हम देखेंगे अकोनाइट के पेशेंट को, अभी तो ये बहुत बिल्कुल ठीक था और अभी इससे क्या हो गया, यानी कि ऐसे लगता है कि बहुत पैनिक कर रहा है पेशेंट। और इसमें बहुत सारे फिजिशियन भी घबरा जाते कि इससे इस इंसान को क्या हो गया, ऐसे क्यों बोल रहा है कि मैं अभी मर जाऊंगा, ऐसे हो जाएगा, और उसके फेस पे उसकी एंग्जाइटी दिखने लगती है।
जैसे कि पिक्चर में लाइटनिंग हो रही है, अकोनाइट के पेशेंट के नर्व्स भी इतने सेंसिटिव रहते हैं, उसको नर्वस इरिटेशन बहुत जल्दी होता है। जैसे ही आ, अगर वो ठंडी धूप से आता है तो उसको जल्दी से स्नीजिंग होगी, क्रूप फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि उसका जो डिसीज़ है उसका प्रोग्रेस बहुत फास्ट होता है। और सारे सिम्टम एक स्टॉर्म के जैसे आते हैं, सडनली आते हैं और पासेस अवे मीन्स जल्दी चले जाते हैं। हर डिसीज़ के बारे में अगर बात करेंगे अकोनाइट के, तो हर डिसीज़ के सिम्टम ऐसे ही रहते हैं। स्लोनेस की अकोनाइट के इसमें जगह ही नहीं है। जैसे टाइफाइड, मलेरिया, डिप्थीरिया में इन्फ्लेमेशन होता है तो इन्फ्लेमेशन शुरू में धीमे से होता है। जैसे कि हमने इन्फ्लेमेशन पढ़ा है कि वो उसे पाँच छः दिन लगते हैं, फिर वो म्यूकस मेम्ब्रेन तक जाता है, पर ऐसे अकोनाइट के पेशेंट में नहीं होता। उसमें सडन इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होता है और उसमें पस नहीं रहता, यानी कि डिस्चार्ज बहुत कम रहता है, लेकिन स्वेलिंग बहुत जल्दी उसकी डेवलप होती है और स्वेलिंग प्रोग्रेस करती है। और ये हम देख सकते हैं उसके ईयर में, आइज़ में, आइज़ में जल्दी आइज़ इतने उसके इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं कि अकोनाइट के पेशेंट को देख के समझ जाता है कि अकोनाइट है।
अकोनाइट के पेशेंट।
उसमें बहुत फ्राइटफुलनेस रहता है, रेस्टलेसनेस रहता है, बहुत डरा हुआ इंसान रहता है। और अगर घर में अकोनाइट का पेशेंट रहता है तो एक ऐसी पैनिक सिचुएशन तैयार कर देगा कि घर वालों को लगेगा इससे क्या हो गया, अभी तो ठीक था, बहुत बड़ी बीमारी हो गई, अब क्या होगा, ऐसे सब डर जाते हैं। इतनी पैनिक सिचुएशन अकोनाइट कर देता है क्योंकि उसके सिम्टम बहुत वायलेंट रहते हैं, उसके जो पेन रहते हैं वो बर्निंग टाइप रहता है, जैसे कि हम नाइफ्स कटिंग पेन वाले रहते हैं, इंटेंस रहते हैं, शूटिंग टाइप रहते हैं। और अकोनाइट का पेशेंट अगर क्लिनिक में आता है तो फिजिशियन को भी डरा देता है, उसे बोलता है कि मेरा कुछ नहीं होने वाला, आप क्या करोगे, मैं तो मरने ही वाला हूँ, ये बीमारी तो ऐसी है वैसी है, और उसको बहुत फियर रहता है उसके डेथ का। अकोनाइट के पेशेंट में एक बहुत पेक्यूलियर थिंग है कि वो प्रेडिक्ट करता है उसके टाइम ऑफ डेथ, यानी कि कल दो बजे मैं तो मरने वाला हूँ, ऐसे सिम्टम अकोनाइट का पेशेंट देता है। अकोनाइट के पेशेंट में ये बहुत पिक्यूलियर टाइम है कि वो प्रेडिक्ट कर सकता है उसके टाइम ऑफ डेथ का। और अकोनाइट के पेशेंट में एक इनडिफरेंस है कि वो पाँच छः चीज़ें अगर हम कंसिडर करेंगे तो हमको समझ जाएगा कि ये अकोनाइट का पेशेंट है। जैसे कि appearance of patient, appearance of symptom, mind symptom, the restlessness, intensity and suddenness and violent changes changes यानी कि ऑनसेट कब है, सडन है एंड सिम्टम का प्रोग्रेस कैसा हो रहा है, वॉयलेंट हो रहा है, ऐसे सब चीज़ें हमको कंसिडर करनी है।
तब हमको क्लिक हो जाएगा कि अकोनाइट का पेशेंट है। अकोनाइट के पेशेंट की इंडिफरेंस की बात मैं करने वाली थी कि वो जब भी बीमार पड़ता है तो वो सेल्फिश बिहेवियर करता है, उसको सारे अफेक्शन लॉस्ट हो जाते हैं उसके फ्रेंड्स से, बिलोंगिंग से, और उनमें उनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं रहता। और अकोनाइट का पेशेंट ऐसे बिहेव करता है कि ये कोई है ही नहीं, उसका ही देखता है, सेल्फिश टाइप बिहेवियर करता है और इंडिफरेंस हो जाता है। और उसका जो क्राई, सारी चीज़ें अकोनाइट के बारे में।
नेगेटिव रहता है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करके बताना कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, और अगर कुछ पॉइंट रह भी जाते तो आप मुझे बता सकते हैं, और वीडियो शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thanks for watching friends.